नमस्कार, मैं हूं मुकेश कुमार, एक बार फिर से स्वागत करता हूं brain power zone YouTube channel में। आज लेकर आया हूं हिंदी 100 मार्क्स बिहार बोर्ड बारहवीं का पद्य खंड से लिया गया मल्लिक मुहम्मद जायसी द्वारा लिखा गया कड़बक चैप्टर का वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसको अंग्रेजी में Objective क्वेश्चन बोलते हैं। तो हमने सबसे पहले इसकी बात करें व्याख्या की, तो व्याख्या हमने अपलोड कर दिए हैं, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं वीडियो को। और ये है Objective का ओनली Objective वीडियो। अगर आपने व्याख्या देख ली हो तो आपको आसानी से समझ आने वाला है, ये क्वेश्चन भी नहीं छूटेगा, ये मेरा वादा है। अगर व्याख्या आपने नहीं देखी तो फिर आप ये देखकर ज़रूर देखिएगा, सब समझ में आने वाला है, टोटल आने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। कड़बक शीर्षक कविता किसने लिखी है? तो ये फर्स्ट में ही है मल्लिक मुहम्मद जायसी। देखिएगा, ये पाठ का नाम और लेखक का नाम बहुत ज़्यादातर पूछा जाता है, तो आप ये याद करना कभी नहीं भूलिएगा। आप हमेशा पाठ के नाम और लेखक के नाम ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कवि मल्लिक मुहम्मद जायसी जब हुआ था, तो बता दें कि पंद्रहवीं सदी के उत्तरार्ध में, पहले की बात है, पूर्वार्ध का मतलब पहले और उत्तरार्ध का मतलब बाद में, चौदह सौ इक्यानवे ईस्वी अनुमानतः बताया गया, कोई फिक्स टाइम टेबल नहीं है, अनुमान बताया गया ये। तीन नंबर क्वेश्चन में है कि मल्लिक मुहम्मद जायसी का निवास स्थान कहाँ था? तो निवास स्थान हमने बताया था कि उत्तर प्रदेश, तो जायस कब्र अमेठी उत्तर प्रदेश ये जगह का नाम है। ये सारी चीज़ें जायस कब्र अमेठी जो जगह का नाम है, ये रायबरेली जिला में पड़ता है, रायबरेली जिला में। और ये रायबरेली जिला आता है उत्तर प्रदेश में, तो यहाँ पे आप आसानी से याद कर सकते हैं। और जायस से आप याद रखिएगा मल्लिक मुहम्मद जायसी, जायसी टाइटल इनके जायस से ही जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कवि मलिक मोहम्मद जायसी के पिता का क्या नाम था? तो फर्स्ट वाला ही सही है, मलिक शेख ममरेज, मलिक राजे अशरफ। इनको लोग, कुछ लोग ये कहता था, कुछ लोग ये कहता था, तो इनके पिताजी का नाम यही है, मलिक शेख ममरेज, मलिक राजे अशरफ। अगला क्वेश्चन है, कवि मलिक मोहम्मद जायसी के गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरुजी की बात करें तो ये था सूफी संत शेख मोहिद्दी और सैयद अशरफ जहांगीर, इनके गुरुजी का नाम था। बी नंबर आंसर सही है। कवि मलिक मोहम्मद जायसी की वृत्ति क्या थी? वृत्ति का मतलब आप समझिए कि इनकी पेशा और जो काम काज था, इनकी वृत्ति कहलाती है, ठीक है। तो पढ़ते हैं, आरंभ में जायस में रहते हुए किसानी, ये बात सही है, ये हुआ था इनके साथ। बाद में शेष जीवन फकीरी में, ये भी सही है। बचपन में ही अनाथ साधु फकीरों के साथ भटकते हुए वही झोला लेकर घूमते फिरते, तो ये भी सही है। अर्थात डी नंबर जो है इसका टोटल जब सही हो कोई भी ऑप्शन में तो उपरोक्त सभी जो है ये सही माना जाता है, ये आपको ज़रूर मिलेगा ऑप्शन में।
अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि कवि मलिक मोहम्मद जायसी की कृतियों के नाम लिखिए, मतलब करना में कौन कौन से चीज इन्होंने रचना किया हुआ है। तो पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, चित्ररेखा, कहरनामा, मसला या मसलनामा, ये सभी चीज ये लिखे हुए थे मलिक मोहम्मद जायसी साहब, इसलिए ये उपयुक्त सब भी आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जायसी की कौन भाषा कौन सी थी? ये मोहम्मद जायसी साहब की भाषा अवधी थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, खाली जगह को भरना है। देखिए खाली जगह को भरने से पहले आप इसके किताब को पढ़िएगा या हमारे व्याख्या वाले वीडियो को देखिएगा तो आपको बिल्कुल चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। एक बार में ही याद करा दिया गया था वीडियो में, आप ज़रूर देखिए एक बार इतना प्रेस करने के बाद भी। करे जो लही अम्बही डाभ न होई तो लही सुगंध बसाई न सोई। जब तक आम में डाभ नहीं होता है तब तक वो जो है सुगंध नहीं आता, उसमें से सुगंध नहीं निकलता है। ये सब चीज़ हमने बता दिया है, तो सुगंध इसमें होगा, बी नंबर सही। अगला क्वेश्चन है, खाली जगह को भरना है फिर से, धनी सो पुरख जस की रति जासु। पुरख शुरुआती से लेकर अंत तक हमने ऐसा एक्सप्लेन किया हुआ है कि टोटल Objective सब्जेक्टिव समरी बोले या सारांश जो भी हो वो टोटल कंप्लीट हो चुका है हमारे वीडियो से। धनी सो डैश डैश जसकी रति जासु, तो पुरुख, पुरुख होगा इसमें। धनी सो पुरुख जसकी रति जासु, फूल मरे पर मरे न वासु। जो धनी लोग हैं ना, उनके जो कीरति है, इज्जत प्रतिष्ठा है, वो चीज़ जो है वो कभी नहीं मरता है। जिस प्रकार फूल को मर जाने के बाद उसमें का जो बासु सुगंध होता है वो कभी नहीं मरता है, इस प्रकार से, ठीक है। अगला है, नैन शब्द का तीन पर्यायवाची शब्द लिखे। तो नैन मीन्स होता है आँख, तो आँख का यहाँ पे मिल रहा है, तो आप देखिए आँख हो गया, नयन मीन्स भी आँख होता है, नेत्र मीन्स भी होता है, लोचन भी होता है। फिलहाल हमें तीन कह रहा है तो तीन ही वाला चुनना है, डी नंबर सही है। अगला है बारह नंबर में कि आम शब्द का तीन पर्यायवाची शब्द लिखें। तो आम का मतलब होता है आम्र, आम्र जो फल होता है वो, रसाल भी आम को ही कहते हैं, अमृत फल मतलब मीठा फल जो है वो भी आम को ही कहा जाता है। तो ये ए नंबर सही है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा शब्द का तीन पर्यायवाची शब्द लिखें।
तो चंद्रमा शब्द की बात करें तो यहाँ पे देखिए चांद, सबसे पहले चांद, चांद कोई और में भी नहीं है तो इसलिए ये तीनों तो छट ही गया। बी नंबर चांद, फिर राकेश चांद चंद्रमा को ही कहा जाता है, शशांक चंद्रमा को ही कहा जाता है। आपने ये एक श्लोक देखा होगा, शिव स्तुति, आशुतोष शशांक शेखर चंद्रमौलि चिदम्बरा कोटि कोटि प्रणाम शंभु, ऐसे कुछ है। तो आप वहाँ पर इसमें मिलता है शशांक, तो शशांक का मतलब होता है चांद, चंद्रमा, तो यहाँ पे बी नंबर सही होगा। तो धन्यवाद। ये Objective की क्वेश्चन थी, आप याद कर सकते हैं, टाइम कम बचा हुआ है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिएगा, आगे बहुत सारा वीडियो आपसे आपके रिलेटेड आने वाला है, आपके स्टडी रिलेटेड, हिंदी हो या इंग्लिश हो या अन्य विषय, कोशिश करेंगे ऑल विषय का डालने का। फिलहाल अभी हिंदी इंग्लिश चल रहा है। आप लाइक कीजिएगा वीडियो को, समझ नहीं आया तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।